मेरे चानल का नाम है अवर्शा ब्यूटी कियर दुगरती हो आप सब अच्छे होंगे दोस्तों जैसा कि आपने टाइटल में देखी लिया होगा कि आज मैं आप लोगे साथ शेयर करने जा रहे हैं स्विस्टी फांडेशन का रिवियू और पर्ल इनुमिलेटर बेकप बेस क तो गाइस वीडियो करने तक प्ली जुरूर तेखिए का आपके लिए आज की वीडियो भी बहुत अलफुल होगी और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बारा हैं मुझे पहली बार देख रहे हैं तो स्वागत आपका मेरे चैनल पर और प्लीज अगर आपको मेरी वीडियो पसंदाती हैं तो प्लीज प्लीज मेरे चैनल को सब्स्राइब कर लीजे साथने बाल बटन इसे प्रेस कर दीजेगा ताकि आपसे मेरी कोई भी न्यू वीडियो मिस्ता हूँ चलिक रेंट सेक लेते हैं तो आप इसवाफ मेरे हाथ में देख सेते हैं कि यह मेरे पाद स्व सब्सक्राइब कर लीजेगा तो चलिए देख लेते हैं और इसकी हल्प से में बहुत जल देख मेकप तुटोरल भी आप लोग साथ शेयर करूंगी तो चलिए देख लेते हैं कि इस तरीकी का फांडिशन और कैसे काम करता है तो यह देखिए गया था है इस वक्त आप मेरे आप में जो देख रहे हैं यह परल इल्युमिनेटर और यह आता है कोपर कलर की कार्डबोड पैकेजिंग में कुछ इस तरीकी का शेड है इसका यह देखिए और शेड नमबर जो मेरा है वो है जीरो टू सिल्वर पिंक कलर का शेड में ने ओर्डर किया था देखिए सबी चीजा इसके पर मेंशन की हैं लाइक इस तरीके से आपको इसको यूज करना है सबी चीजा इसके पर मेंशन की हुए है यह दिखिये और जो नेक्स यह मेरे पास यह स्विस निटीजिका फावडेशन जो है यह seventeen star rougeर की की शावबोर पैकेजिं में आता है कुछ इस तरीके से आप देख सकते हैं कि silver color में की cardboard packaging में आता है तो packaging मुझे इन दोना ही product की बहुत ही अच्छी लगी है बहुत अच्छी packaging में आया है और तो चलिए मैं इसे open करकर दिखाती हूं आपको फड़ाफेट से सो यह देखें दोस्तों आप इस वक्त मेरे हाथ में जेख सकते हैं Swiss Beauty Flawless Finish Daily Wear Lightweight Foundation है यह और Instant Radiant Skin Velvet Finish Plus Mosterizing और Net Quantity आपको इसमें मिलती है 40 grams तो इसमें आपको 40 gram का product मिल जाता है सभी चीज़े इसके पर mention क्यों है यह देखें Before Use, After Use, Pig पी दी हुई इस पर तो यह कुछ इस तरह की packaging में है और यह silver color की cardboard packaging में आता है आप देख सकते हैं, packaging guys मुझे इसकी बहुत ही पसंद आई है बहुत अच्छी लगी है, यह देखें चलिए मैं इसे open करकर दिखाती हूँ आपको तो यह देखें काफी अच्छी ट्यूब है, काफी अच्छी packaging है अग्दम luxury packaging है, आप देख सकते हैं यह देखें, सभी चीजे इसके पर mention की हुई है कि क्या-क्या ingredient इसमें यूज किया गही है और कैसे यह आप इसे यूज कर सकते हैं तो यह देखें, मैं इसकी lid open कर लेती हूँ तो इसकी lid आप देख सते हैं, कुछ इस तरीके से है golden और transparent इस तरीके से glass में इसकी packaging आती है nozzle जो इसकी है, यह देखें और यह tube packaging में हैं तो इस तरीके से आप अपना product भी use कर सकते हैं तो जितना आप को चाहिए, उसकी according लिए product ले सकते हैं तो packaging काफी अची लगी है ऐसा नहीं कि आपका product waste हो जाएगा तो काफी अची packaging है और चलिए मैं इसे थोड़ा सापको एक hand search करकर दिखा देती हूँ तो यह देखे यह देखें, कितनी अची finishing दिए इसने एक बहुत अची glow आगी है यह देखें, वाके ही जो मतलब इस पर लिखा हुआ है कुछ वैसे ही खाम करती है आप देख सकते हैं, मेरे आत में shine बहुत अच्छी आ रही है यह देखें, मैंने इस अच्छे से blend भी कर लिया है तो काफी अच्छी इसने finishing दी है मेरे hands पर आप देख सकते हैं तो यह कुछ इससरह की finishing देती है यह देखें और creamy texture है, इसका texture के अगर बात करूँ तो creamy texture है और khushboo भी गाई, इसकी काफी अच्छी लगी है मतलब बलकुल जैसे foundation cream की होती है या BB SEC cream की कुछ मतलब ऐसी ही इसकी fragrance है कुछ भी काफी अच्छी है और आप देख सकते हैं, मेरे हाथ में एकदम से absorb होगी है ऐसा नहीं लगता है इसे लगाने के बाद कि आपने हैवी सा कुछ अपने face पर लगा लिया है जैसा कि हमें, अजर हम make-up करते हैं डेली यूज में भी आप इसे ट्राइ कर सकते हैं तो इसकी अपरमेंशन की हुई है और चीज़े Swiss Beauty Unique Oil Free Formulation Provides Good Coverage and SPF 42 PA++++ तो इसमें SPF 42 भी है और जो कि आपकी protection देता है आपकी skin को helps your skin retain moisture and covers blemishes और आपके दागदब्बों को भी यह कवर करता है Swiss Beauty Lightweight Formula gives you a balance and even skin tone smooth texture with moisturizer protection form, sun damage and the result you look fresh and radiant Dermatological recommended features gives a whitening effect to skin even brightens and smoothens for flawless looking skin तो यह है इसकी सारी खूबिया इसका share number तो mention नहीं किया हो है और मुझे बहुत अच्छे discount में बिल गई थी यह तो इसकी purchase link में आपको नीचर description box में डाल दूँगी तो आप एक बार check शरूर का लीजेगा तो यह है Swiss Beauty Foundation का review नेक्स में दिखाती हूँ आपको कि pearl illuminator किस तरीके से है तो यह देखिए और यह आता है copper color की cardboard packaging में कोछ इस तरीके से आप देख सकते हैं तो सभी चीजें इसके अपर भी mention की हुई है कैसे आप इसे use कर सकते हैं यह देखिए ingredient कौन कौन से इसमें इस्तमाल किये गई है तो मेरी जो shade है वो है 02 आप देखते हैं मेरी जो shade number है 02 silver pink है तो चलिए मैं अब इसे open कर लेती हूँ packaging दोनों ही product की बहुत ही अच्छी है मैं इसे open कर लिया है यह कुछ इस तरीके से product है जैसे कि मैंने order किया तो तो same product है ऐसा नहीं है कि काफी बार ऐसा होता है कुछ लोग सोचते है कि जो कुछ order करते है वो same product नहीं मिलता है लेकिर ऐसा नहीं था मैं मुझे same product मिला है जो मैंने वो किया था और इसके पर pearl भी बने हुए है यह देखिए इसकी packaging भी काफी अच्छी लगी है मुझे काफी absolute packaging है यह देखिए तो यह भी copper color कि इसकी lead है और यह भी tube packaging में है आप देख सकते है जीरो टू shade है silver pink और अब इसे open कर लेती हूं तो यह देखिए just one drop और यह थोड़ी liquid है थोड़ी creamy है mix मतलब यहां इसका texture मैं इसे आपको blend कर लेती हूं इसको दिखाती हूं फिर तो मैं इसे blend कर लेती हूं finger की help सी ते ही देखिए wow guys कितनी अची finishing आई है कितनी अची एक shine दिये इसने skin में wow मुझे बहुत ही अची लगे खुश्बू भी इसकी बहुत ही अची है और इसकी खुश्बू guys मुझे कुछ कुछ ऐसी लग रही है जैसे की like me BB cream या CC cream की होती है कुछ ऐसी घुश्बू है इसकी भी और आप इसको चाहें तो guys इसमें mix करकर भी लगा सकते हैं अपने किसी भी या other foundation में चाहें तो इसकी एक से दो drop pearl illuminator की आप वैसे भी यूज कर सकते हैं को easily blend भी हो गया है कोई ऐसी difficulties ने आइए लेकिन एक चीज का जयान रखेंगा friends जब या भी से बलाई करें तो अपने face पर moisturizer लगाना बिलकुल नभूले तो यह देखिए और इन दोनों product की मुझे एक चीज और बहुत अच्छी लगी है आपको इसके साथ extra अगर आपको highlighter वेगर अगर नहीं लगाना है तो आप इन दोनों की help से भी बहुत अच्छा makeup look create कर सकते हैं और एक तरह से मुझे लगया काईजी की highlighter का भी काम करेंगा जैसे कि आप देख सकते हैं कितनी अच्छी इसमें कुछ shining आपको मेरे हाथ में दिक रही होगी यह देखे यह एक तरह से highlighter का भी काम करेंगा तो मुझे दोनों ही product बहुत जाद अच्छे लगे हैं काफी pocket friendly है easily आप अपने purse में इसे carry कर सकते हैं तो यही था मेरा आज का Swiss beauty foundation और pearl illuminator का review आशा करते हूं आपको पसंद आया होगा तो यह थी मेरी आज की वीडियो आशा करते हूं आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो और आपके लिए आज का यह review helpful रहा हो और helpful लगी हो आपको अगर मेरी वीडियो हो तो झाल झाल